अपनी पार्टी जे ए पी का विलय कराकर Congress में शामिल हुए Pappu Yadav के लिए आज बहुत अहम दिन है। दरअसल आज पूर्णिया समेत दूसरे चरण की लोकसभा सीटों पर नामांकन का आखिरी दिन है। ऐसे में Congress ने Pappu Yadav को पहले ही अल्टीमेटम दे दिया था कि अगर वे नामांकन वापस नहीं लेते हैं तो आलाकमान उन पर कार्रवाई करेगा। Congress के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने दो दिन पहले ही कहा था कि किसी को भी आलाकमान और Congress नेतृत्व इस बात की इजाजत नहीं देता है कि वे निर्दलीय नामांकन करें, ये Congress पार्टी स्वीकार नहीं करेगी। दरअसल आज लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए नामांकन वापसी की आखिरी तारीख है, लेकिन फिर भी Pappu Yadav खुले तौर पर ये कह चुके हैं कि उन्हें सब कुछ बर्दाश्त है, लेकिन पूर्णिया छोड़ना बर्दाश्त नहीं है। नामांकन के दिन वो काफी भावुक भी हो गए थे और कहा था कि बीते कई दिनों से वो टॉर्चर हो रहे थे। उन्होंने कहा कि मुझे Congress का समर्थन है, फिर भी मुझे निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ा। मेरी राजनीतिक हत्या की साजिश की गई है, लेकिन मैं पूर्णिया से चुनाव लड़ूंगा और इंडिया गठबंधन को और मजबूत करूंगा। वहीं आपको बताते चलें कि Pappu Yadav ने अपनी जन अधिकार पार्टी का Congress में विलय कर लिया है। दिल्ली में Pappu Yadav की Congress में जोरदार एंट्री कराई गई थी। वो पूर्णिया से तीन बार सांसद रह चुके हैं। दरअसल महागठबंधन के बीच हुए सीट बंटवारे में पूर्णिया की सीट लालू यादव की rjd के खाते में गई है और rjd प्रत्याशी bima bharti इस सीट से महागठबंधन की प्रत्याशी हैं। वहीं सीट शेयरिंग से पहले ही Pappu Yadav पूर्णिया पर अपना दावा ठोकते आए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Pappu Yadav अपनी हट पर अड़े हुए हैं। ऐसे में अब देखना दिलचस्प होगा कि आज अगर Pappu Yadav पूर्णिया से अपना पर्चा वापस नहीं लेते हैं तो क्या उनके खिलाफ Congress कार्रवाई करेगी या नहीं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.